नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 18 अगस्त 2021 की तीन नई NOTIFICATION के बारे में, जिसमें आपके लिए री रजिस्ट्रेशन की और ऑनलाइन एडमिशन करवाने की लास्ट डेट एक बार फिर एक्सटेंड की गई है। और साथ में बात करेंगे ASSIGNMENT SUBMISSION STATUS की और जून एग्ज़ाम रिजल्ट के ऊपर भी कुछ स्टूडेंट के मन में कुछ कन्फ्यूज़न है तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप IGNOU के स्टूडेंट हैं या IGNOU में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले पहली NOTIFICATION के बारे में बात करते हैं। ASSIGNMENT SUBMISSION STATUS एक बार फिर अपडेट किया गया है। जिन स्टूडेंट ने जून 2020 के लिए, जून 2021 के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट किए थे या फिर दिसंबर 2020 सेशन के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट किए थे, वो एक बार अपना ASSIGNMENT SUBMISSION STATUS यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और साथ में मैं आपको बता दूँ कि IGNOU की तरफ से अभी एक स्कीम है कि आप 31 अगस्त 2021 तक भी अपने असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने अभी तक असाइनमेंट अपने सबमिट नहीं किए जून 2021 सेशन के लिए, जिसके एग्ज़ाम भी अब शुरू हो चुके हैं 3 अगस्त से, तो आप 31 अगस्त 2021 से तक अपने असाइनमेंट्स को ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन मोड में सबमिट कर सकते हैं। अगर आपका प्रोजेक्ट या डाइसर्शन इंटर्नशिप की कोई, आ, प्रोजेक्ट फाइल आपकी रह गई है जिसको आपको सबमिट करना था लेकिन आप नहीं कर पाए थे, तो आपको मौका दिया गया कि आप इसको सबमिट कर दें ताकि आपका थ्योरी रिजल्ट और आपके प्रोजेक्ट असाइनमेंट का रिजल्ट एक साथ आ जाए और आपको जल्दी ही आपकी मार्कशीट, फाइनल मार्कशीट जो है वो मिल जाए। तो आप इसको कर सकते हैं। ASSIGNMENT SUBMISSION STATUS की एक और अपडेट जारी कर दी गई है। नॉर्मली हर हफ्ते में कम से कम एवरी वीक एक अपडेट जारी की जाती है, यानी कि इस वीक में अपडेट जारी कर दी गई है, अब नेक्स्ट वीक में एक अपडेट जारी की जा सकती है। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। जून 2021 एग्ज़ाम जो कि इस समय चल रहे हैं, 3 अगस्त से एग्ज़ाम 9 सितंबर तक चलने वाले हैं, तो उनके रिजल्ट की पहली अपडेट आ चुकी है। अभी एग्ज़ाम चल ही रहे हैं लेकिन पहली अपडेट 16 अगस्त को रिलीज़ की जा चुकी है। उसके बाद कुछ स्टूडेंट के मन में ये कन्फ्यूज़न है कि उन्होंने भी 16 अगस्त से पहले अपने एग्ज़ाम दे दिए थे, एक सब्जेक्ट का या दो सब्जेक्ट का, लेकिन उनका रिज़ल्ट अपडेट नहीं किया गया। तो ऐसा किया जा सकता है, कुछ ही स्टूडेंट का इस समय रिज़ल्ट अपडेट किया गया है। ये सिर्फ पहली ही अपडेट है और अब हर दूसरे तीसरे दिन आपको नई अपडेट देखने को मिलेगी। तो ऐसा बिल्कुल संभव है, बिल्कुल पॉसिबल है कि आपने 16 अगस्त से पहले अपना किसी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दिया हो और आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया। पूरे अगस्त में, सितंबर में और अक्टूबर में इसके रिजल्ट की अपडेट्स जारी की जाती रहेंगी। अपडेट की प्रक्रिया अब शुरू हो चुकी है और पहली अपडेट जारी की गई है और आज या कल में आपको दूसरी अपडेट भी रिजल्ट की देखने को मिल जाएगी। तो इसलिए आपको थोड़ा इंतज़ार और करना होगा। रिजल्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। ऑनलाइन एडमिशन और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट एक बार फिर एक्सटेंड कर दी गई है जुलाई 2021 सेशन के लिए। अब आप 31 अगस्त 2021 तक अपना एडमिशन या फिर री रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। आप कोई भी स्टूडेंट जिसने अभी तक री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया या फिर एडमिशन आप किसी सब्जेक्ट का लेना चाहते थे और नहीं ले पाए थे, तो अब आपके कोई एक्सक्यूज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा बार एक्सटेंड पहले ही की जा चुकी है। अप्रैल से आपके लिए री रजिस्ट्रेशन का लिंक अवेलेबल है और अब अप्रैल के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अब पूरा अगस्त भी आप अपना री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो अगर आपने री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो इस मौके को बिल्कुल भी मत छोड़िए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।